नमस्कार आप देख रहे हैं जन संदेश टाइम्स मैं हूँ आपके साथ महक 104 करोड रुपे के बैंग गोटाले मामले में कोड वर्ड के जरीर रिश्वत बांग रही एडी के दो अधिकारी फिल हाल CBI के गिरफ्त में है प्रवर्तन निदेशाले का यह कोई पहला केस नहीं है जहां विबाक के अधिकारियों द्वारा रिश्वत बांगी गई है लेकिन तथ्यों के साथ अधिकारियों का पकड़ा जाना जरूर हैरत में डालता है बैंक ओफ बड़ोदा में हुए 104 करोड रुपे के घोटाले में CBI और ED आमने सामने आ गई है 104 करोड रुपे के बैंक घोटाले में मामना रफा दफा करने के लिए 75 लाख रुपे की दिश्वत मांग रहे प्रवरतन निदेशाले के उप निदेशक पूरन कामा, सिंग और सहायक निदेशक भुवनेश कुमार को CBI ने उनके दो सहीयोगी समेट 4 लोगों को गिरफतार किया है दुल्चस्प बात ये है कि ED अधिकारी कोड वर्ड के जरिये लिश्वत मांग रहे थे और कोड बर्ड था एक किलो यानी एक लाख गिरफतार आरोपियों को कल CBI की विशेस अदालत के सामने पेश कर रिमान पर लिया जाएगा CBI उनसे जानना चाहती है कि उनका ये अव्य घंदा आखिर कब से चल रहा था और उन्होंने किन किन लोगों से रिश्वत ली है और कहीं इस मामले के तार दिल्ली मुख्याले से तो नहीं जुड़े हुए है बताते चले कि एक महीने के दौरान E.D. के वरिश्ट अधिकारियों द्वारा रिश्वत मांगे जाने के आरोप में गिरफतार होने का ये दूसरा मामला सामने आया है इसके पहले CBI ने बैंगलूरू में तैनात E.D. के सहायक निदेशक को गिरफतार किया था और उस मामले में भी उपनिदेशक का नाम सामने आया था मामले की जाद जारी है E.D. के अधिकारी पेड़िस से रिश्वत मांगते समय कोड़ वर्ट का इस्तमाल करते थे अब देखते हैं कि पूश्तास का सिलसिला कब तक चलता है और पकड़े गए अधिकारीों से रिश्वत और गबन के कितने और मामले सामने आते हैं अगर E.D. जैसे इतने महत्यपूर विभाग के अधिकारी ऐसा करेंगे तो ये वाकई E.D. के कामकाच पर एक बड़ा प्रश्ण उठाता है अगर आज आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें हमारी वीडियो को लाइक करें और शेर करना ना भूलें धन्यवाद